अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं CSS के सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के ऊपर बात करूंगा and that is English essay. Viewers, हर साल CSS में 93% लोग इस सब्जेक्ट में फ़ेल होते हैं और स्टूडेंट्स में एक बहुत खौफ, डर पाया जाता है, एक कन्फ्यूजन पाई जाती है इंग्लिश एसे को लेकर, और वो समझते हैं कि शायद इंग्लिश एसे एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि ना पास होने वाला सब्जेक्ट है, या इसका पता नहीं क्या क्राइटेरिया है, एग्जामिनर किन चीज़ों पे देखते हुए इस सब्जेक्ट को पास या फेल करता है। व्यूअर्स, एक चीज़ गौर से आ, इस चीज़ पर तवज्जो कीजिएगा कि 93% लोग CSS के इंग्लिश एसे में फ़ेल इस वजह से नहीं होते कि उनको सही अंग्रेज़ी नहीं लिखने आती, उन्हें सही इंग्लिश नहीं आती। इसका एक कतन मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है वो लोग फेल इस वजह से होते हैं क्योंकि वो स्ट्रक्चर्ड राइटिंग नहीं करते इंग्लिश एसे में। CSS एसे में एग्जामिनर सिर्फ आपसे स्ट्रक्चर्ड राइटिंग डिमांड कर रहा है, जिसमें आपके इंग्लिश ग्रामेटिकल स्किल्स भी देखे जा रहे हैं, आपकी कोहेरेंस देखी जा रही है और साथ साथ आप किस तरह से रेलेवेंट लिख रहे हैं ये देखा जा रहा है। इन तीन चीज़ों की बेस के ऊपर एग्जामिनर आपको पास या फेल करता है। मैं नेक्स्ट वीडियो इन तीन एस्पेक्ट्स पे डिटेल में एक वीडियो में बात करूंगा। आज हम इंग्लिश एसे के इंट्रोडक्शन पे बात करते हैं। इंग्लिश एसे होता क्या है, CSS में डिमांड्स क्या हैं CSS एसे को लेकर, और एसे की टाइप्स कितनी हैं। तो आज के जो हमारा एजेंडा है इस लेक्चर का, उसमें हम इन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम एसे की डेफिनेशन की बात करें तो essay is simply the expression of your thoughts in writing. English essay is all about expression of your thoughts. आप लिखते हुए अपनी थॉट्स को एक्सप्रेस कैसे कर रहे हैं। थॉट्स को एक्सप्रेस करते हुए इंग्लिश एसे में एग्जामिनर आप में दो चीजें देख रहा है। आपकी पर्सनालिटी में दो चीजें देखी जाती हैं जब आप इंग्लिश एसे लिख रहे होते हैं। Number one, maturity of your thoughts, and number two, organisation of your thoughts. English essay आपको लिखवाने का मकसद ये है कि एग्जामिनर आपकी पर्सनालिटी, आपकी थॉट्स में दो चीजें देख रहा है। आपकी थॉट्स मैच्योर कितनी है, आपकी थॉट्स ऑर्गेनाइज्ड कितनी है।
बीइंग एन एडमिनिस्ट्रेटर उन्हें एक ऐसा शख्स चाहिए जो मेच्योर हो और ऑर्गेनाइज्ड हो। जब आप अपनी थॉट्स का इजहार ख्याल कर रहे होते हैं, आपकी पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट कर रही होती है और आप जिस तसलसल से, जिस कंसिस्टेंसी से, जिस स्ट्रक्चर से उस बात को कर रहे, डिस्कस कर रहे होते हैं, वो बताती है कि आप कितने ऑर्गेनाइज्ड हैं। तो इंग्लिश एसे में, CSS में आपको इंग्लिश एसे इस वजह से लिखवाया जाता है कि एग्जामिनर आपकी अंग्रेजी के स्किल्स देखने के साथ-साथ आपकी पर्सनैलिटी के कुछ छुपे हुए एस्पेक्ट्स देख रहा होता है जो आपकी राइटिंग में रिफ्लेक्ट कर रहे होते हैं। तो ये तो हमने बात की कि इंग्लिश एसे की <clears throat> जो, अ, रिक्वायरमेंट्स हैं CSS को लेकर, CSS में इसको क्यों इंक्लूड किया गया है एज अ होल सब्जेक्ट, तो उसमें एग्जामिनर आपकी पर्सनैलिटी के ये दो एस्पेक्ट्स देखना चाह रहा है। अब हम बात करते हैं CSS में कितनी टाइप्स के इंग्लिश एसे आते हैं, कितने टाइप्स के टॉपिक्स आ सकते हैं एक एसे के अंदर। हम देखते हैं जब CSS का पेपर आता है तो उसमें 10 टॉपिक्स आपको दिए गए होते हैं, उनमें से आपने एक टॉपिक करना होता है। वो 10 टॉपिक मुख्तलिफ टाइप्स के हो सकते हैं। अब हम उन टाइप्स को स्टडी करते हैं। तो CSS में जब आप इंग्लिश एसे लिखते हैं उसकी 4 टाइप्स हैं। Number 1, expository essay. Number 2, descriptive essay. Number 3, argumentative essay. And number 4, narrative essay. ये 4 किस्म के एसे हम डिस्कस करते हैं CSS के पर्सपेक्टिव से। अब हम इन चारों टाइप्स को थॉरोली डिस्कस करते हैं। What is an expository essay? Expository को समझने के लिए हमें पहले इसका लफ्जी मतलब पता होना चाहिए। एक्सपोजिटरी का वर्ड ड्राइव हुआ है एक्सपोजिशन से, और एक्सपोजिशन का वर्ड ड्राइव हुआ है टू एक्सपोज से, किसी चीज को खोलना, किसी चीज को ओपन करना, किसी चीज को एक्सप्लोर करना। जब भी CSS का कोई टॉपिक आपको दिया जाता है ऐसे लिखने के लिए, हमें कैसे पहचान होती है कि ये एक एक्सपोजिटरी टॉपिक है? उसमें दो तरह की निशानियां आपको मिलेंगी जिससे आपको अंदाजा होगा कि ये जो एसे का टॉपिक है ये एक स्पेसिफिक एक्सपोजिटरी एसे है। उस एक्सपोजिटरी एसे की दो निशानियां, नंबर 1, उसमें हमेशा इशू हाईलाइट हो रहा होगा, हमेशा इशू बेस्ड टॉपिक होगा।
Number two, मैं तीन एस्पेक्ट्स लिखने जा रहा हूं, इन तीन एस्पेक्ट्स में से कोई एक एस्पेक्ट नजर आ रहा होगा तो हमें समझ आ जाएगी कि ये एक एक्सपोजिटरी टॉपिक है। Number one, cause and effect relation. Number two, comparison. Number three, contrast. कोई भी ऐसा एसे का टॉपिक जिसमें इशू हाईलाइट हो रहा हो और जिसमें इन तीन फैक्टर में से कोई एक फैक्टर आ रहा होगा तो हम, हमें समझ आ जाएगी कि ये एक एक्सपोजिटरी टॉपिक है। अब मैं आपसे कुछ एग्जांपल्स शेयर करता हूं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग हो सके कि what is actually an expository essay. मैं लिखता हूं energy crisis in Pakistan causes and implications. ये एक टॉपिक है, मैं ये क्लेम करता हूं कि ये एक एक्सपोजिटरी टॉपिक है। नंबर वन, इसमें एक इशू टॉप, इशू हाईलाइट हो रहा है, energy crisis in Pakistan, issue based topic. हमें पहचान हो गई है कि इसमें एक इशू हाईलाइट हो रहा है। नंबर टू, इन तीन फैक्टर्स में से एक फैक्टर हाईलाइट हो रहा है, cause and effect relationship. Energy crisis in Pakistan, causes and implication. ये दो निशानियां पूरी हुई और हमें पहचान हो गई कि this is an expository topic. एक और मिसाल देखते हैं, global warming a myth और अ रियलिटी। ग्लोबल वार्मिंग एक मिथ है या रियलिटी है? मिथ और रियलिटी दो कॉन्ट्राडिक्टिंग चीजें आ रही हैं, कॉन्ट्रास्ट आ रहा है। सबसे पहले इशू हाईलाइट हो रहा है global warming, and number two, इन तीनों में से कॉन्ट्रास्ट हाईलाइट हो रहा है, तो हमें समझ आ जाएगी कि ये एक एक्सपोजिटरी टॉपिक है। इसी तरह से मैं आपको कंपैरिजन की, अ, बता देता हूं example. Globalization has created more problems than solutions, कि ग्लोबलाइजेशन ने दुनिया के लिए मसाइल ज्यादा खड़े किए हैं सॉल्यूशंस की निस्बत, तो ये हमें समझ आ गई कि ये एक कंप-, ये एक नंबर वन इशू हाईलाइट हो रहा है, ग्लोबलाइजेशन ने दुनिया के लिए मसाइल खड़े किए हैं। नंबर टू, कंपैरिजन, ग्लोबलाइजेशन ने दुनिया के लिए मसाइल ज्यादा खड़े किए हैं सॉल्यूशंस की निस्बत, तो हमें समझ आ गई कि this is an expository topic.
तो ये थी पहली टाइप। इसी तरह की हम इंशाल्लाह नेक्स्ट शॉर्ट वीडियोस आपके लिए एसे की बनाते रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपसे डिस्क्रिप्टिव एसे डिस्कस करूंगा और फिर हम आर्ग्यूमेंटेटिव और नैरेटिव एसे की तरफ चलेंगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता हम एसे के स्ट्रक्चर की तरफ जो है वो मैं आपको उसमें कुछ टेक्निकलिटीज़ बताऊंगा, उसमें कुछ बेसिक चीज़ें बताऊंगा जो आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए बेहतर होंगी और इंशाल्लाह आप CSS essay को आसानी से पास कर सकेंगे। बहुत शुक्रिया।